नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करें आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे दोस्तों इसे में सबसे कमन प्रोग्लम पूर्सों में दिखाई दे रही है वह दे रही है है यानि कि अंड़कोस का जो नस है वह मोटा हो जा रही है जब मोटा हो जा रही है तो बहुत ज लिखाई देगा अराम का ठीक भी हो सकता है ठीक है क्योंकि आप मेरे यूट्यूब फैमली मेंबर है छोटी छोटी बात बताना पड़ता है लेकिन दोस्तों आप लोग से बात का देना चाहते हैं आप लोग का कोई भी कुस्टन हो किसी भी बेमारी के सब बंदी आप लोग हमसे कमेंट बॉक्स और इस्ट्राग्राम पर पूछ सकते हैं हम आपको मदद जरूड करेंगे तो आई दोस्तों हम लोग सबसे पहले समझते हैं कि जो हाइड़ोसिल का जूना से वह मोटा हो जाती है इसको हम लोग इंगलिस में क्या बोलते हैं वेरी को सिल बोलत सब्सक्राइब आपको मोटा दिखाई देने लगता होगा क्योंकि अधिकांश दिखिए थंड का दिन आ रहे थंड के दिन में यह सब समस्या बहुत ज्यादा हो जाती है और घर्मी के दिने कभी पानी वरस गया बारिस हो गया कभी कभी क्या होता है कि धूपा निकल गया दिखाई अगर आपको समस्या हो बिल्कुल आप ठीक हो जाईगा नहीं के बात नइसना में यह सरत गर्म के वजह से हुजा देंगे सर्दियों के दिन में बहुत ज़्यादा दिखाई दिए क्या आप लोग जांते हैं कि उसमें दर्थ क्यों होती है देखें हम अब आप लोग समझ गए तो दोस्तों के दर्थ को कैसे ठीक करना है इस वीडियो में आपको आपको बताएंगे और यह आ जो देख रहे हैं जो नस जो मौटा हो जारी हो एक नस का वेमारी होती है और उस नस पर BLOD supply होते रहती है अब सुजह ने काल से BLOD जाने में दीकत हो जाती है ठीक है तो दोस्तों उसको कैसे आप लोग ठीकर सकते हैं तो सबसे पहले ही दोस्तों आपको कुछ घरेली उपाई बता देते हैं उस घरेली उपाई कि आप लोग जरूर अपनाईएगा क्योंकि आपको मैडसीन तो मिल नहीं जाएगा पहले जिस तरह आपको दर्द होगा आप देख रहे हैं कि मेरे नस जुग है सुजा हुगा है कर ब्लोट जमने का चंस होता है प्लोट सम्से पास करें तो उसके लिए गरं के रिखेली शरतिकने करता है कि लिए ठर्द करते है यह जज़ा आप छत्बताने लगते हैं इसलित फिरिए कि गरंपानी में बैट जाईएगा तो क्या वह कि C अभ़ों देखेगा दुरे तो आपको आराम दिखाई देगा है लेकिन ठीक होता नहीं है अराम आपको दिखाई देगा टीक है इसके बाद जोस्वाफ़ आपना टीट्मेंट से न्यचार्ट करना है अगर आप घुचा अधरों से भी अग्या सब्सक्राइब अगर बहुत दीन से होगा तो थीक हो सकता है ठीक है और बहुत सारी लोग कांदर काते हैं कि हाइड्रोसिल बारा एक छोटा है तो दस्तों बारा छोटा थुरा राता है उससे आपको नहीं घबराना आपको कौन सा को दोस्तों बोलें कि नस में आपको सुजन हो जाती है उसके लिए सुजन के लिए खुब बनिया मैट्सिन है जिसका नाम है कलिभांथ 625 एक सुबह एक साम को 10 दिन तक रेगुलर खाना है आपको ठीक है बहुत अच्छा काम करें कि किसी भी मेडिकल दुकान में आपको असा आपको आपको 15 दिन द्रहां यह ना रहे हो अच्छा है इसमें आप बहुत ज्यादा काम करें ठीक है तो जो बेने साइट फोने यह भी आप जरूर खहीगा 10 दिन तेक regular साथ में दोस्तों आपको एक विटामिन का दवा बता दे रहे हैं इसका नाम है नीडो काइंड प्लस यह विटामिन का दवाई वी टुएल भी है इसमें यह का करता है कि नस्का भी मस्गूत करता है और नस्का भी तागत देता है तो बहुत अच् काटने के लिए आप एक गैस के दवाई ले लिजिए इसका नाम है ऐसे लॉक आड़े बहुत बढ़िया है यह रोज एक सुबह एक साम को खा लेजिएगा बहुत बढ़िया रिजॉल इसको दिखाई देगा दोस्तों आप लोग इतना समझ गया होंगे बहुत असान तरीक और थीक नहीं हो रहा है तो किसी स्वाट जम डॉक्टर से जरूर देखा आई जरूर बताई हैं अगिल्स अपना अगला सुचेंगे कि यह सब कोई डॉक्टर साइब यही दवा लिख देंगे आपको इसलिए जरूर बताईएगा तो चले दोस्तों हम लोग नेक्स वीडियो मिलते हैं नमस्कार जैहिन जैवारा